महाराष्ट्र का Nagpur शहर 20 दिसंबर सोमवार को मौसम बेहद सर्द रहने के साथ ही न्यूनतम तापमान 7.8 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जो विदर्भ क्षेत्र का सबसे ठंडा शहर रहा। क्षेत्रीय मौसम विज्ञान केंद्र आरएमसी ने ये जानकारी दी।
ज्ञात हो कि पिछले कुछ दिनों से Nagpur में पारा निरंतर गिरते जा रहा है, जिसके कारण ठंड बढ़ रही है। रविवार को ठंड के साथ शीतलहर भी Nagpur में महसूस की जा सकती थी, जबकि आरएमसी की वैज्ञानिक भावना ने पीटीआई भाषा को बताया कि भारतीय मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी ने सोमवार तथा मंगलवार को विदर्भ क्षेत्र में शीतलहर चलने का पूर्वानुमान लगाया है। Nagpur में न्यूनतम तापमान अगले तीन दिन तक इतना ही रहेगा और 23 दिसंबर के बाद से तापमान में बढ़ोतरी का अनुमान है। Nagpur के अलावा महाराष्ट्र के विदर्भ क्षेत्र के कई अन्य स्थानों पर भी ठंड का प्रकोप रहा है। आरएमसी के अनुसार अमरावती में न्यूनतम तापमान 8 डिग्री सेल्सियस, गोंदिया में 8.2 डिग्री सेल्सियस, वर्धा में 9 डिग्री सेल्सियस, ब्रह्मपुरी में 10 डिग्री सेल्सियस, बुल्ढाना में 10.5 डिग्री सेल्सियस, अकोला में 11.3 डिग्री सेल्सियस, चंद्रपुर में 11.4 डिग्री सेल्सियस, गढ़चिरौली में 11.6 डिग्री सेल्सियस और यवतमाल में 12.5 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया।